यह तुल्सी का पेड है ना यह है तुल्सी का पेड और दोस्तों यह है अमरूद का पेड जिस पे तक्रीबन 40 लो अमरूद लगे थी इस बार हमारे पेड पर और अब इसको हम जो है निकाल रहे है इसकी मिट्टी देखो यह इसकी रूट्स है जडे यह मर्दा पर्दन का एक बहतरी दारन आपके सामने है बच्पन में जब हमने छटी साथ एक लास में पड़ा था कि वर्क्स लगाने से मर्दा पर्दन रुकता है यानि कि मिस्तिकर्यों कटान होता है न वो रुकता है और यह जीता जागता है उधारन आपके सामने देखो मिट्टी इतनी सक्त हो चुकी है कि हमने इस से कम से कम हमको एक घंटा इतनी मिट्टी निकलिए इसमें से इस गंबले में से और हम इसको इसलिए निकाल रहे है तो कि इस गंबले में इसका प्रोपर जो है ग्रोथ नहीं हो पा रहा है और हम अब इसको इसमें से निकाल कर एक समतल भूमी में लगा देंगे जो हमारा पार्क है वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगा पहले मैं आपको इसकी वीट दिखा लेता हम पूरी यह हमारा मुरूद का पेड़ है कितने मुरूद निकले थे वाई इसमें अब की बार 30-40 kg लेकिन इसमें एक दिक्कत आई थी क्योंकि जो इसकी रूट से जड़े है इसको फैलने का पूरा का पूरा में इस पेड़ को मोका नहीं मिला था इस वज़े से वह जितने भी मुरूद लगे थे सारके सारे ऐसे जड़ गए थे इसलिए हम इसको बाहर निकल लगाएंगे और यह है हमारा एलोविरा ट्री सबसे पहले हमने यह वाला ट्री लगाया था और इसी से यह वाला है और इसे अलोविरा ट्री में देखो आपको एक्ची दिखाता हूं यह जो है ना यह लसला सपदार था यह बहुत ही महत्तपुन भूमिका निबाता है इसको अगर आप अपने श्री की जो बालों की जड कि वह बंद हो जाएं तूटने बाल चहरे पर लगाऊंगे वह बंद हो जाएंगे और उसी एलोविरा के पेड़ से यह हमने कलम लगाई थी इसकी और मैं अभी आपको और दिखाता हूं कि यह सामने दिख रही है यह लगाई थी यह सामने यह लगाया था और आपका यह अलोविरा के जितने भी गंबले दीखे हैं आपको यह सार के सारे हमने दोस्तों इसी में से लगाए थे यह उपर देखो फोट फोटे तीन गंबले यह यह लगाए थे और इस पेड़ का नाम दोस्तों मुझे पता नहीं अभी और आपको पता हो तो कमेंट में बताए कि इस पेड़ का क्या नाम है कि इसका भी आपको नाम बताना पड़ेगा कमेंट स्बोक में और एक यह अकेले में तनहाई में बैठा है हमारा अलोगरा का पेड़ यह रालाग छोटी सी बगिच्ची लगा रखिया मैं आपको इसको दूर से दिखाता हूं कि कैस इसका देखो कि बहुती बहतरी है है और हमारे माली जी लगे हुए है पेड़ को निकालने में देखते हैं इनको कितना टाइम लगता है इसको निकालने में कि बाट में बिल्वी राइस कि अधिक लोगा हुआ हान जी निकालों या ध्यार नहीं को बोह जोए बच्चे सौमने खेल रहे देखो गुब्बारे उड़ा रहे हैं कि सर्मा कि मार बच्चे हो लिखे रहे देखो गुबारा मारा हो ठीक है निकाल तम इसको और आज की वीडियो करते हैं खतम और हमारे सुच सामने वाला घर है उन्होंने भी जो है लगा रखा है प्लांट चोटा सा और हमारे दूसरा प्लांट हमारे दूसरी छत है दूसरे घर की छत है देखो कि अच्छे प्लांट है कि अच्छे पर लगा रहा है वह बस आज की वीडियो करते हैं वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी नई नई वीडियो देखने के लिए आप लोगों का सपोर्ट कमेंट बॉक्स में अपनी राइजरू लिखे थेंक यू तैन्यवाद बाई बाई